Hello and अस्सलाम वालेकुम to everyone, welcome back to Paradise Academy. So dear friends, आज Jkssb का पेपर हुआ था, DATA ENTRY OPERATOR कुछ करके पेपर का नाम था, ठीक है। तो इसका Paper Analysis में लेके आया हूँ कौन से पोर्शंस का, MATHS AND REASONING। लगभग थर्टी क्वेश्चंस पूछे गए थे और मैं आपको बताऊंगा कि क्या बेस्ट अप्रोच रह सकता था, क्या ये इजी पेपर था, मॉडरेट पेपर था या डिफिकल्ट पेपर था, क्या सारे के सारे questions from these two portions MATHS AND REASONING से डूएबल थे, और अगर आपको मुश्किल लगता है तो क्यों लगता है, और अगर हद से ज़्यादा आसान थे तो क्यों थे, वो मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले एक इंपॉर्टेंट बात, पहली बार चैनल पे आए हो तो चैनल को करना है सब्सक्राइब, और उसके अलावा प्लेलिस्ट में जाओ, जो भी आपको ज़रूरत है for sections like mathematics, reasoning, statistics, quantitative aptitude, आपको यहाँ से कंटेंट मिल जाएगा। जैसे कि प्रीवियस ईयर एग्जाम्स के क्वेश्चंस मिल जाएंगे विद सॉल्यूशंस, अलग अलग चैप्टर वाइज प्रैक्टिस मिलेगी, ठीक है। फाइनेंस मैथ्स के एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चंस मिलेंगे और एंड प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। इसी तरीके से Statistics के लिए प्रैक्टिस सेट्स मिल जाएगी। Statistics का क्रैश कोर्स जो कि मैंने पेड में पढ़ाया है उसके डेमो लेक्चर्स एंड कुछ कंप्लीट चैप्टर्स मिलेंगे। Similarly for maths section you will get demo chapters as well as few complete chapters, right. And for VLW aspirants कुछ चैप्टर्स आपको मिल जाएंगे कंप्लीट और कुछ डेमो लेक्चर्स भी मिल जाएंगे। मुझसे कंप्लीट पढ़ना चाहते हो तो क्या कर सकते हो, Paradise Academy application download करनी है, वहां पे फाइनेंस अकाउंट्स असिस्टेंट या VLW courses में एनरोल होना है। फाइनेंस की अगर बात करेंगे तो MATHS AND STATISTICS का मैंने क्रैश कोर्स कराया है, वहीं पे अगर VLW की बात करेंगे तो उसका मैंने MATHS AND REASONING का कंप्लीट कोर्स करवाया हुआ है। तो without wasting much time let's get started, moving on question number one. चलिए जी, ये वाला मेरे साथ साथ आप भी इन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना सो दैट आपको एक आइडिया हो जाए कि क्या, किस तरीके से क्या एग्जैक्ट अप्रोच रहना चाहिए पेपर में, एग्जाम में। ओके, तो कहता है the ratio between the speeds of two train is seven is to eight if the second train is 400 kilometre in 4 hours, if second train runs 400 kilometre in 4 hours then the speed of first train is. बस जो फर्स्ट ट्रेन की स्पीड होगी वो सेवन का मल्टीपल हो सकता है, लेकिन फिर भी हम इसको इस तरीके से सॉल्व करेंगे। स्पीड क्या है, seven is to eight. Okay, speed है, देखो भाई मेरे, ये हो गई फर्स्ट ट्रेन, ये हो गई सेकंड ट्रेन, और इनकी स्पीड का रेशियो है, इनकी स्पीड का रेशियो है सेवन इज टू एट, ये होगी इनकी स्पीड, स्पीड का रेशियो। ओके, ये जो सेकंड ट्रेन है, ये जो सेकंड ट्रेन है ये क्या काम करती है, 400 किलोमीटर ये रन करती है कितने टाइम में, 4 आवर्स में। तो इसकी स्पीड आप मुझे बता कितनी, हम्म, कितनी निकल के आ जाएगी, चार दहाया चालीस, और दस, यानी कि इसकी स्पीड आएगी हंड्रेड किलोमीटर पर आवर, ठीक है। यानी कि ये मतलब है इस एट का मतलब है eight hundred kilometre per hour, hundred kilometre kilometre per hour, और इस सेवन की हमें निकालनी है। तो कहने का सिंपल सा मतलब है आठ की वैल्यू अगर सौ है, आठ की वैल्यू अगर सौ है, है ना, जो गिवन है। अब गिवन क्या है, eight unit equal to hundred kilometre per hour and we have to find seven units. Okay, बस इसी तरीके से करोगे, चार से दो बार, चार से पच्चीस बार, ठीक है। यह हो गया twelve point five, twelve point five into seven, twelve point five into seven, तो कितना, सेवन फाइव और थर्टी फाइव, थ्री यहाँ पे सात बारह चौरासी तीन हो गई सतासी, eighty seven point, eighty seven point five is the correct answer, option D. इस तरीके से सोचना पड़ता है एग्जाम में। ओके, मैं यहाँ पे लिखता ज़्यादा हूँ, ठीक है, आपको इतना नहीं लिखना होता है, ये बस मैं समझाने के लिए लिखता हूँ, ठीक है। तो चलिए जी, ये वाला सवाल बनाओ। कहता है choose the correct response from the following options in question. Statement क्या है, irregularity is a cause for failure in exams, some regular students fail in the examination. ठीक है, ये स्टेटमेंट है ना, तो हमें स्टेटमेंट को ही हमेशा ट्रू मानना पड़ता है और उसके हिसाब से देखना पड़ता है कि कंक्लूजन कौन सा सही बैठता है। ओके, तो कहता है ये जो इरेगुलरिटी है ना, इरेगुलरिटी मतलब, उम, पाँच वर्किंग डेज में एक दिन आना फिर दूसरे दिन घर बैठना, यानी कि रेगुलरली स्कूल ना जाना, ठीक है। तो कहता है इससे क्या होता है, एग्जाम्स में फेल होते हैं बच्चे, ये एकेडमिक एग्जाम्स की बात चल रही है, ठीक है। कहता है लेकिन कुछ रेगुलर बच्चे भी होते, ऐसे होते जो कि एग्जामिनेशंस में फेल हो जाते हैं, ठीक। ये तो सिंपल सा स्टेटमेंट है। और कंक्लूजन क्या है, all failed students are regular. क्या आपको लगता है कि ऐसी बात यहाँ पे कही गई है? बिल्कुल नहीं, तो ये कंक्लूजन फॉलो नहीं करेगा। ओके, कंक्लूजन फर्स्ट फॉलो नहीं करेगा। Second, all successful students are not regular, क्या ऐसा कहा गया है? बोलोगे नहीं कहा गया है। और वैसे भी ऊपर ये पॉजिटिव स्टेटमेंट है सारा का सारा, और नीचे ये नेगेटिव कहाँ से आ गया, ये तो हट जाएगा। तो दोनों कंक्लूजन हमें गलत लग रहे, so neither first nor second conclusion follows is the correct answer, option B. Next बता भाई मेरे, कहता है इफ माइनस का मतलब डिवाइड, प्लस का मतलब मल्टीप्लाई, डिवाइड का मतलब माइनस और मल्टीप्लाई का मतलब प्लस, तो कौन सा इक्वेशन यहाँ पे सेटिस्फाई, कौन सा ट्रू है, ठीक है। तो पहला ऑप्शन उठाते हैं, ठीक है, तो थर्टी माइनस का मतलब डिवाइड है तो डिवाइड बाई सिक्स, और प्लस का मतलब मल्टीप्लाई है, प्लस का मतलब मल्टीप्लाई है, ठीक है, यानी कि multiplied by five. Then plus multiply का मतलब यहाँ पे प्लस है, यानी कि प्लस फोर, और डिवाइड का मतलब यहाँ पे माइनस है, सब्ट्रैक्ट है माइनस टू, ठीक है। तो चलिए जी अब सॉल्व करते हैं फटाफट। छः पाँच पाँच पच्चीस पच्चीस तो चार हो गए उनतीस माइनस दो यानी कि सत्ताईस, और यहाँ पर तो सत्ताईस के इक्वल ही है, सत्ताईस के इक्वल, तो कंडीशन सेटिस्फाई होगा, option A is the correct answer. Next कंप्लीट द एनालॉजी, ये हमें कंप्लीट करना है। अगर हम इसको गंदी नज़र से देखेंगे 144 को, तो ये है 12 का स्क्वायर, ठीक है, और ये जो 12 है और ये जो 23 है ये क्या है, 12 इंटू टू माइनस वन, ठीक। तो इसका भी वही करेगी, वही हशर करेगी, ये होगी 13 का स्क्वायर, ठीक है। तो ये वाली जगह क्या होगी, आप बोलोगे सर 13 इंटू टू माइनस वन, तो कितना हो गया 25। कौन सा ऑप्शन, ऑप्शन सेकंड। चलिए जी बनाओ नेक्स्ट क्वेश्चन। बस यही करना है, कुछ इस तरीके से है, ठीक है, इनको रोटेट किया जाता है, ठीक है, कुछ इस तरीके से बनाया जाता है। ओके, तो कौन सा ऑप्शन इसको सेटिस्फाई करेगा, तो ये ऑप्शन इसको सेटिस्फाई करेगा, option third, right. Next question, A, B and C enter into a partnership with a capital in which A's contribution is 10,000. If out of total profit rupees 1,000, A gets 500, B gets 300, C is capital is, C की कैपिटल कितनी होगी? ओके गाइस, तो मैं देखते ही 4000 बता सकता हूँ, लेकिन मैंने आपको अपने पार्टनरशिप वाले लेक्चर्स में भी पढ़ाया है। क्या पढ़ाया है कि ये हो गया सपोज ए, ये हो गया हमारे पास बी, ये हो गया सी, ठीक, इनकी कैपिटल का रेशियो है, ठीक है। ए इन्वेस्ट करता है 10,000 रुपये, कितने, 10,000। बी का हमें पता नहीं और सी का भी हमें कुछ भी पता नहीं, और टोटल प्रॉफिट में, टोटल प्रॉफिट में ये, और टोटल प्रॉफिट है 1000 रुपये, और ए को मिलते हैं 500, बी को मिलते हैं 300 और सी को मिलते हैं, कितना मिलता होगा टोटल, तो सौ हजार है, 500 ए को मिले, 300 बी को मिले, तो सी को मिले होंगे 200, ठीक है, 200 मिले होंगे। तो बेटा जिस, जिस रेशो में, जिस रेशो में ये इन्वेस्टमेंट करते हैं ना, उसी रेशो में इनको प्रॉफिट का शेयर मिलता है, ठीक है। तो ए ने इन्वेस्ट किया था 10,000 और इसको मिला प्रॉफिट का आधा, ठीक है ना, तो प्रॉफिट टोटल 1000 था, तो दैट मीन्स बी और सी ने भी 10,000 किया होगा, उनको भी तो कुल मिलाकर आधा मिलता है, 500 मिलेगा ना इनको प्रॉफिट 500 मिलता है दोनों को मिलाकर, यानी कि दोनों ने कैपिटल इन्वेस्ट किया होगा कितना, 10,000 रुपए, ठीक है, 10,000 रुपए, लेकिन किस रेशो में, three is to two ratio में, three is to two ratio में, तो टोटल 5 रेशो है, यानी कि सी हमें बोलता है सी की कैपिटल, सी की कैपिटल क्या है, 5 में से 2 यूनिट्स, और टोटल कैपिटल कितनी ये इन्वेस्ट करेगी, बोलोगे सर 10,000 रुपए, 10,000 ए अकेला करता है, तो वो कितना निकल के आएगा, 4,000 रुपए। 4,000 is the correct answer, option A. बताई समझ? हम्म, नहीं आई तो कोई मसला नहीं है, मुझसे पढ़ना एक बारी कंप्लीट हो जाएगा। आप इन क्वेश्चन को सेकंड्स में सॉल्व करोगे, this is my word, this is my guarantee. चलिए जी, Chandan buys some sugar at rupees 15, he mixes it with sugar having price 18. Okay, the final mixture becomes rupees 16. The ratio of type 1 sugar to type second sugar is मैं देखते ही बता सकता हूं इसका टू इज टू वन आ जाएगा। कैसे? एक शुगर क्या है पंद्रह रुपए पर केजी और दूसरा शुगर है अठारह रुपए पर केजी, ठीक है, और ये इनको मिलाता है और ये कुछ मिलकर बनता है सिक्सटीन रुपीज पर केजी। बस एनालॉजी से करो, ठीक है। अठारह में से सोलह, बड़ा माइनस छोटा, अठारह से सोलह गए तो दो और सोलह में से पंद्रह गए तो एक, and ratio will be what, two is to one, option B. ये क्वेश्चन इसने गलत किया है, देखा इसने यहाँ पे गलती करी है, क्या कर सकता हूं, अगर मुझसे पढ़ा होता नहीं करता। कहता है P can do a job in fifteen days, in how many days P and Q together complete the job if Q is twice as fast as P। ठीक है, मैं कहता हूं अगर P की इफिशियंसी, P की इफिशियंसी अगर वन यूनिट है, कितना, वन यूनिट है, तो Q की इफिशियंसी इससे डबल होगी, Q की इफिशियंसी बाय मेरे कितनी होगी, टू यूनिट, क्योंकि ये ट्वाइस बोलता है, twice as fast as P, ठीक है। तो टोटल, तो टोटल अगर मैं इफिशियंसी की बात करूंगा, टोटल इफिशियंसी की अगर मैं बात करूंगा तो आप बोलोगे सर दो तो एक हो गया तीन यूनिट, तीन यूनिट पर डे, ये हो गया इनका एक दिन का काम। लेकिन टोटल वर्क कितना है, टोटल वर्क कितना है, टोटल वर्क है बाय मेरे, ये जो P है ये काम करता है एक यूनिट एक दिन में और पंद्रह दिन तक ये करता है, यानी कि टोटल वर्क है फिफ्टीन यूनिट, कितने, फिफ्टीन यूनिट। अब दोनों मिलकर कितने दिन में करेंगे, यानी कि P और Q अगर दोनों मिलकर ये काम करेंगे तो वो कितने करेंगे, टोटल बनाना है पंद्रह कुर्सियां, और इनकी एफिशिएंसी क्या है, तीन कुर्सियां, यानी कि तीन कुर्सियां एक दिन में बनाते, काटेंगे पीटेंगे पांच डेज उनको टाइम लग जाएगा, five days, five days is the correct answer, that is option second. Okay, बात आई समझ, नहीं आई तब भी एक लाइक करना। ओके चलिए जी, find the correct relation among the following, correct relation आपको बताना है। भाई मेरे इसको आप हिट एंड ट्रायल से आइसोसेलेस ट्रायंगल मान सकते हो, क्यों मैं आपको बताऊंगा। देखो ये साइड इस साइड के बराबर, ये दो ट्रायंगल मान लो, ये वाला हो गया एक ट्रायंगल और ये वाला हो गया दूसरा ट्रायंगल, ठीक है, ये वाला हो गया दूसरा ट्रायंगल, ठीक है। ओके जी, ये वाला इस वाले साइड के बराबर है, यानी कि side Q S is equal to S R, ठीक है, और ये साइड कॉमन है। अब मसला ये है कि अगर इन दोनों ट्रायंगल्स में, इन दोनों त्रिभुज में अगर ये वाला एंगल कॉमन है, यानी कि 90 90 डिग्री, 90 90 डिग्री, तब तो ये दोनों के दोनों ट्रायंगल क्या हो गए, ये तो हो गए सिमिलर ट्रायंगल, कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल और आइसोसेलेस ट्रायंगल। क्या हो गए, आइसोसेलेस, यानी कि ये पूरा ट्रायंगल हो गया आइसोसेलेस ट्रायंगल, ठीक है, इसका ये वाला साइड इस वाले साइड के बराबर होगा, और ये जो छोटू दो ट्रायंगल होंगे वो तो कॉन्ग्रुएंट हो गए आपस में, लेकिन हमें उतना दिमाग लगाना नहीं, सिंपल सा हमें फिगर को देखकर ही आंसर निकालना है। कहना कौन सा कौन सा रिलेशन ट्रू है, और रिलेशंस हमारे पास यहाँ ऑप्शंस में गिवन है। कहता है पी क्यू और पी आर बड़ा होगा, कहता है ये और ये वाला साइड बड़ा होगा। सपोज मान लो कि ये दोनों राइट एंगल ट्रायंगल है तो साइड हो जाएंगे पांच, पांच, ये हो जाएगा चार, ये हो जाएगा तीन, ये हो जाएगा तीन। अब देखो पांच पांच कितने हो गए, दस, ठीक है, P Q plus P R, ठीक है, दस। बोलते हैं ये ग्रेटर देन है two P S, two P S कितना हो गया एट, हाँ कंडीशन सेटिस्फाई, टिक करेगी। अब आप अगर देखो कोई भी दूसरा ऑप्शन इसको सेटिस्फाई नहीं करेगा, ठीक है। ये होता है गाइज, अगर आपके पास नॉलेज कुछ भी नहीं है, थोड़ा सा कॉमन सेंस है, सीखा है आपने कॉमन सेंस लगाना, लॉजिक लगाना, तब भी आप क्वेश्चन को कर सकते हो, ठीक है गाइज। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन करते, कहता है A B is a chord of the circle and A O C is its diameter such that angle A C B is equal to 50 degree. If AT is the tangent to the circle at point A, then angle BAT is equal to what? ये हमें बताना है, ठीक है। कहता है डायमीटर है इसका AOC, ये हो गया गाइस इसका डायमीटर, ठीक है, ये हो गया A, ये हो गया O, ये हो गया C। AB एक टेंजेंट है, AB क्या है, टेंजेंट नहीं कॉर्ड है, AB एक कॉर्ड है, चलो मैंने कॉर्ड लगाई, ये हो गया पॉइंट B, ये एक कॉर्ड है, ओके। फिर कहता है, फिर कहता है, कहता है A C B, angle A C B is equal to 50 degree, A C B, A C B यानी कि ये वाला एंगल कौन सा, ये वाला एंगल कितना है, 50 डिग्री है। अब आपको मैंने बताया सर्कल्स में कि अगर कोई डायमीटर है किसी भी जगह वो सरकमफ्रेंस पे एंगल बनाता है तो वो 90 डिग्री बनता है, वो 90 डिग्री बनता है। अगर यहां पर भी ये एंगल बनाएगा वो भी 90 डिग्री होगा, ठीक है। डायमीटर सरकमफ्रेंस पर, सर्कल की सरकमफ्रेंस पर किसी भी जगह कोई भी एंगल बनाएगा तो वो क्या बन जाएगा, 90 डिग्री बन जाएगा। तो बताओगे सर ये तो 90 डिग्री हो गया, कितना हो गया, 90 डिग्री हो गया। अब अगर आप इस ट्रायंगल को गंदी नजर से देखो 50 90, तो आप बोलोगे ये एंगल तो 40 डिग्री होगा, क्योंकि ट्रायंगल के एंगल्स का सम, इंटीरियर एंगल का सम 180 डिग्री होता है, ठीक, 180 डिग्री होता है। देन उसके बाद कहता है if A T is the is a tangent, A T कोई टेंजेंट है यानी कि यहां से कोई टेंजेंट है टी, ठीक है, टेंजेंट है टी, ए टी कोई टेंजेंट है at point A, at point A यानी कि कंडीशन सेटिस्फाई होगी अभी तक। अभी तक कंडीशन सारे हम सेटिस्फाई कर रहे हैं, अब हम आंसर भी निकाल सकते हैं। कैसे, कहता है then angle B A T is equal to what, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल हमें बताना है। तो गाइस ये तो टेंजेंट टू ए सर्कल हम ड्रा करते हैं, ठीक है। अगर किसी कोई सर्कल है, सपोज दिस इज सर्कल, कोई टेंजेंट डालते हैं, ये सेंटर के साथ यहां पे राइट एंगल ट्रायंगल, राइट एंगल बनाता है, 90 डिग्री एंगल बनाता है। तो भाई मेरे अगर ये पूरा का पूरा 90 डिग्री है, ठीक है, 40 तो ये छोटू है, तो ये मोटू कितना होगा, बोलोगे सर ये तो 50 डिग्री होगा, कितना होगा, 50 डिग्री, ये एंगल 50 डिग्री होगा। तो option C is correct answer. बताओ कोई शक? हम्म, कोई शक, कोई दिक्कत? अगर समझ में आ रहा है, मजा आ रहा है तो वीडियो को एक लाइक करो। नेक्स्ट कहता है फेलिगमेटिक अगर एनर्जेटिक होता है तो ये ये वाला होगा। इजी सा क्वेश्चन है, जीके बेस्ड है, जिसकी जीके इतनी ज़्यादा स्ट्रांग नहीं हो वो इन क्वेश्चंस को यूजुअली गलत करते हैं। मुझसे भी एक बारी गलत हुआ था एसएससी सीजीएल एग्जाम में, ठीक है। चलिए जी, in a certain coding system mother is coded as this, how will you code sister, ठीक है। कहता है किसी कोड कोडेड सिस्टम में मदर को हम कोड इस तरीके से कर रहे हैं, सिस्टर को हम किस तरीके से करें, ठीक। बस हमें क्या करना है, फॉरवर्ड रीडिंग करनी है, ठीक है, डिफरेंस देखनी है और कुछ भी नहीं करना है, ठीक। अगर आप यहाँ पे देखोगे आर एस और टी, यानी कि प्लस वन हो रहा है, आर एस और टी, लास्ट पे टी आ जाएगा, ये वाला आप टिक करोगे, देखते ही आप आंसर टिक करोगे ऑप्शन थर्ड। लेकिन अब आप दो ऑप्शंस में फंस जाओगे क्योंकि टी भी यहाँ पर भी लास्ट पे है, ठीक, तो दो ऑप्शंस में आप फंस सकते हो, लेकिन फिर आप देखो कि कौन सा ज़्यादा सेटिस्फाई इसको करेगा, ठीक है। तो बस और कुछ नहीं है, वैसे इसका सी ही आंसर आ जाएगा मेरे ख्याल से। चलिए next question, question number next, ये फिगर बेस्ड क्वेश्चन है, तो आप इसको देखो कि कौन सा आ जाएगा। ओके गाइज, चलिए जी देखो, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है, अंदर छः, एक दो तीन चार तो अंदर चार होंगे, ठीक है, और अंदर चार होंगे तो कैसे होंगे, हम्म, हम्म, यहाँ पे एक, यहाँ पे एक, यहाँ पे एक, यहाँ पे एक, ठीक है, हम्म, बीच में ऐसा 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 ना, ये तो नहीं होगा, हाँ ये वाला करेक्ट है, B option second is the correct answer, right. <clears throat> देखना है होता है, इसको ऑब्जर्व करना होता है और कुछ नहीं, कोई ट्रिक ऐसा है नहीं। कहता if today is Monday after sixty days it will be, कहता आज अगर मंडे है तो इकसठ दिन के बाद क्या होएगा, ठीक है, तो इकसठ दिन है ना, ओके, तो हर सात दिन के बाद, हर सात दिन के बाद आप मुझे बोलो बेटा आज मंडे है तो सात दिन बाद, सात दिन बाद फिर से मंडे होगी, और सात दिन बाद फिर से मंडे होंगे, होगी कि नहीं होगी? तो इसी तरीके से हर सात दिन के बाद मंडे होंगे, ठीक है। तो इस इकसठ को हम लिख सकते हैं फिफ्टी सिक्स प्लस फाइव, हो गया ना इकसठ, हो गया इकसठ कि नहीं गया, क्यों? अब देखो ये सात से कट जाएगा, यानी कि फिफ्टी सिक्स डेज बाद भी जो दिन होगा वो मंडे होगा, ठीक है, फिफ्टी सिक्स डेज के बाद जो दिन होगा वो मंडे होगा, ठीक है। लेकिन अब अगर मंडे है यहां तक, अब अगर अभी मंडे है, क्या है, मंडे है, ठीक, मंडे के बाद पांच दिन, के बाद कौन सा दिन होगा वो आप मुझे बताओ, ठीक है। मंडे, फिर Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday, ठीक है। तो Saturday option B is correct answer. तो मंडे के बाद पाँच दिन बाद, मंडे से पाँच दिन बाद क्या होगा, कौन सा डे होगा, सैटरडे। फिर से मैं आपको बताऊंगा क्योंकि मैंने आपको कैलेंडर वाला टॉपिक नहीं पढ़ा है वीएलडब्ल्यू सेक्शन। क्या होता है बेटा, आज अगर कोई दिन है, सपोज आज अगर एक्स डे है, तो सात दिन के बाद फिर से एक्स डे होगा, और सात दिन के बाद एक्स डे होगा, और सात दिन बाद एक्स डे होगा, ठीक है। यानी कि एक्स का मतलब अगर संडे, आज अगर संडे, सात दिन बाद फिर से संडे, उसके बाद सात दिन, यानी कि सात सात हो गए चौदह, तो सात हो गए कितने, इक्कीस, यानी कि इक्कीस दिन बाद भी संडे हो गए। यानी कि हर सेवन का मल्टीपल, कोई भी नंबर जो सात से कटेगा तो उतने दिनों के बाद वही दिन रिपीट आ जाएगा। तो 56 तो आठ से सात से कट रहा है एट टाइम्स, यानी कि आठ हफ्ते बाद भी मंडे होगा, ठीक है। लेकिन पांच तो एक्स्ट्रा आ रहा है, तो पांच दिन फॉरवर्ड जाएगी। या सात से ये पांच कितना कम है, दो, तो मंडे से दो दिन पहले आ जाओ, वो भी आप सैटरडे तक ही पहुंच जाओगे, वहां से भी सेटिस्फाई हो। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन बनाओ। कहता है फोर के अपोजिट कौन सा है, फोर फेस के अपोजिट कौन सा है इसके, ठीक। अब देखो फोर हमें यहां दिख रहा है और इसकी कॉमन, कॉमन फेस, अब देखो कॉमन फेस क्या आ रहा है, वन वन आ रहा है, ठीक है। तो इसको पकड़ो, यहां से एंटी क्लॉकवाइज घूमो और यहां से भी क्लॉकवाइज, सॉरी मैं क्लॉकवाइज बोल रहा हूँ, क्लॉकवाइज घूमो, एक से चार तो एक से पाँच, ठीक है। एक एक स्टेप लिया ना, देखो भाई मेरे एक एक के बराबर रखना है, एक को यहां पर देखा, एक को यहां पर देखा, फिर क्लॉकवाइज एक एक स्टेप लिया, एक स्टेप क्लॉकवाइज चार पर पहुंचा, एक स्टेप क्लॉकवाइज पांच पर पहुंचा, यानी कि फिर हम कहेंगे पांच का चार का अपोजिट पांच, चार का अपोजिट पांच मतलब ऑप्शन सेकंड। हम्म, बताओ कोई दिक्कत? चलिए जी ये वाला बनाओ, चलो this question, zero point zero point यहां पर भी, तो जीरो पॉइंट लिख जाएंगे। फिर देखो एक एक दो, यानी कि एक जीरो यहां, दो जीरो यहां, कितने हो गए तीन जीरो, एक दो तीन जीरो, ठीक। फिर एट सेवन जार फिफ्टी सिक्स, ठीक है। कौन सा ऑप्शन? ऑप्शन थर्ड। बात आई समझ? हम्म, अगर आई समझ तो एक लाइक करो। चलिए जी ये वाला क्वेश्चन बनाओ। The average age of class is 15.8 years, कहता है एवरेज है 15.8 इयर्स क्लास में, ठीक है। Average age of boys is 16.4, boys की एवरेज है 16.4 एंड गर्ल्स की कितने हैं 15.4, 15.4, ठीक। ओके जी, ratio of boys to girls, boys और गर्ल्स का रेशियो हमें बताना है, ठीक। तो मैंने आपको क्या बताया था, बड़ा माइनस छोटा, करो बड़ा माइनस छोटा, 16.4 से 15.8 निकालो तो कितने निकल जाएगा, आप बोलोगे सर पॉइंट सिक्स, पॉइंट सिक्स आ जाएगा, है ना, पॉइंट जीरो पॉइंट सिक्स। तो 15.8 से 15.4 उतारो तो कितना आ जाएगा, आप बोलोगे 0.4, ठीक है। पॉइंट से पॉइंट हट गया, दो से कैंसिल आउट करो, दो दूनी चार, दो तिया छः, तो two is to three is the ratio of what, boys and girls. ठीक है, हालाँकि ये कंबाइंड मीन वाले कंसेप्ट से भी आप बना सकते हो, फिलहाल ये वाला ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर। ठीक, चलिए next question. A man spends 35% of his income on house rent, 75 of the remaining on other items. What percentage of income does he save? तो वो कितना सेव करना है, करता है। हम मान लेंगे उसकी इनकम थी 100%, कितनी, 100%, तो वो 35% क्या करता है, रेंट देता है, तो बचा कितना, आप बोलो सर बचा 65%, हम्म, 65%, और उस 65% में से वो 75%, 75% अदर आइटम्स पे खर्च करता है। ठीक है, अदर आइटम्स पे खर्च करता है। तो हमें बताना है कि वो सेव कितना करता है, वो सेव कितना करता है। ठीक, ये वाला हमारे पास सवाल है। ओके, आपको मेरी बात समझ आ रही है? पहले उसके पास 100 था, 35 वो खर्च करता है, तब उसके पास 65 बचता है। अब इस 65 का हमें 1/4 निकालना है, वही तो वो सेव करता है। ठीक है, क्योंकि 3/4 75% वो खर्चा करता है, तो इसका 1/4 निकालना है, यानी कि 25%, 25% वो इस रिमेनिंग का बचाता है, कितना, 25%, इस तरीके से। तो अब 100 से 100 कट गया, ओके, तो एक से ये 4 बार, अब पैंसठ बटे चार, सिक्सटी फाइव अपॉन फोर, तो वो कितना बचाता है, चार कई चार, दो यहाँ, चार छः चौबीस, sixteen point something, option first sixteen point two five percent answer. <clears throat> बात आई समझ? <clears throat> चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन, ये है एग्जाम ओरिएंटेड अप्रोच जो कि आपको पता होनी चाहिए। चलिए जी, A man goes uphill with an average of 24 kilometer per hour and comes down with an average of 36 kilometer per hour. ठीक है, यहाँ से यहाँ जाता है 24 की स्पीड से और वहाँ से फिर वापस आता है किस स्पीड से, 36 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। ठीक, और डिस्टेंस यहाँ पे कांस्टेंट है, डिस्टेंस यहाँ पे कांस्टेंट है, तो एवरेज स्पीड हमें बतानी है क्या है, एवरेज स्पीड हमें बतानी क्या है। तो हम एलसीएम मान लेते हैं, एलसीएम मान लेते हैं इन दोनों स्पीड्स का, वो कितना है 72 किलोमीटर। हम मान लेते हैं डिस्टेंस को एलसीएम एज 72 किलोमीटर। ये हो गया हमारे पास बेटा डिस्टेंस, डिस्टेंस 72 किलोमीटर। क्यों, क्यों? क्योंकि ये है एलसीएम ऑफ किसका, 24 एंड 36। अब बताओ भाई मेरी एवरेज स्पीड, एवरेज स्पीड इसके बराबर होता है, आप बोलो कि सर टोटल डिस्टेंस कवर्ड, ठीक है, टोटल डिस्टेंस नहीं बल्कि total distance covered divide by total time.
है ना। तो टोटल डिस्टेंस कवर्ड, ठीक है, कितना हुआ, आने में बहत्तर और जाने में बहत्तर, ठीक है, डाउन से ऊपर बहत्तर और फिर वहां से वापस फिर से बहत्तर, कितना हो गए? तो आप बोलोगे sir total distance is 144 kilometre, इतनी कवर हो गई ना। और टाइम कितना लगा, 24 की स्पीड से गया था तो 3 घंटे और 36 की स्पीड से वापस आए गए यानी कि 2 घंटे लगे होंगे। बहत्तर, देखो बहत्तर किलोमीटर यहां से गया 24 की स्पीड से तो कितना टाइम, 3 घंटे, और फिर बहत्तर आ गया 36 की स्पीड से तो कितना टाइम, 2 घंटे, 3 तो 2 कितने हो गए, आप बोलोगे सर 5 घंटे। तो एवरेज स्पीड निकल के आ जाएगी, काटो आप, 5 दूनी 10, ठीक है, 4 यहाँ, पाँच अठे चालीस पॉइंट, ठीक है, फिर eight, twenty eight point eight kilometre per hour B. बात आई समझ? इतना लिखना नहीं होता है अगर एग्जाम में आपको क्वेश्चन करना है तो आप देखते ही पता लगाओगे कि 72 डिवाइड बाय 24 3, 72 डिवाइड बाय 36 is 2, 3 plus 2 is 5 और ऊपर 72 into 2 144, so 144 upon 5 is equal to what, this 28.8। बस इतना ही करना है, एक स्टेप में हो जाएगा। चलिए जी, if P denotes divide, Q denotes multiply, ठीक है, R denotes plus, S denotes minus. As its questions मैंने करवाए हैं कि नहीं करवाए ये मुझे पहले बता देना कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो हमें <clears throat> इस वाली चीज का वैल्यू हमें बताना है, क्या है हमारे पास 24, फिर एस, फिर क्या है 15, फिर पी, और फिर क्या है फाइव आर सेवन, फाइव फिर आर और फिर है सेवन, ठीक है, फिर है क्यू, फिर है 4, फिर है R, then we have 1। Okay, 24 S, और एस का मतलब क्या है माइनस, यानी कि 24 माइनस 15, और फिर पी, और पी का मतलब क्या है, पी का मतलब डिवाइड है, डिवाइड 5, और फिर है आर, आर का मतलब प्लस है, प्लस 7, फिर है क्यू, और क्यू का मतलब क्या है मल्टीप्लाई है, ठीक है, मल्टीप्लाई 4, फिर है आर, और आर का मतलब मैंने आपको अभी बताया कि आर का मतलब प्लस 1 ये है। तो पहले डिवाइड और मल्टीप्लाई, ठीक है, यहाँ पे 3 सात चुके अट्ठाईस, यानी कि 24 माइनस 3 प्लस अट्ठाईस तो एक हो गया उनतीस, ठीक है, उनतीस। बस करो, 24 में से 3 गए तो 21 प्लस 29, तो कितने हो गए 50, ये वाला आंसर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बनाओ ये वाला question, how many squares are there in this figure. इस फिगर में कितने स्क्वायर्स है। इसके हालाँकि ट्रिक भी है, लेकिन अगर आपको ट्रिक नहीं भी आती है तब भी आप काउंट कैसे करोगे वो मैं आपको बताऊँगा। देखो, देखो एक स्क्वायर दो तीन चार, ठीक है, फिर इस लाइन में चार, इस लाइन में चार, इस लाइन में चार, कितने आ गए, चार चुके सोलह। फिलहाल हमारे पास चार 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 चार, तो कितने आ गए बोलोगे सर सोलह आ गए। और कुछ आ सकता है? हाँ जी आ सकता है। देखो कितने हो गए, हो गए एक, और फिर देखो इस तरीके से कितना हो गया दो, और फिर देखो इस तरीके से कितने हो गए तीन, ठीक है। अब इसी तरीके से इस दूसरे वाले में भी देखो, देखो यहाँ पे एक दिख रहा है ना, दो, और फिर इस तरीके से तीन, तो तीन यहां पर भी आ जाएंगे, तीन तीन कितने हो गए छह, और फिर तीन इनमें भी मिलकर आ जाएंगे, तो तीन यहां पर भी आ जाएंगे, तो कितने हो गए सोलह, और ये नौ कितने हो गए पच्चीस। क्या पच्चीस इसका आंसर है? नहीं, क्योंकि ये वाला बड़ा वाला खुद भी एक स्क्वायर है, ठीक है। पच्चीस प्लस एक यानी कि छब्बीस, छब्बीस इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन डी, राइट। तो 26 आपने देखा इस क्वेश्चन का आंसर है, भाई ने 25 किया है, कोई मसला नहीं, होता रहता है, सिली मिस्टेक्स होते रहते हैं। चलिए next question, which of the following figures represent the relationship. इस रिलेशनशिप को कौन रिप्रेजेंट करता है, कौन सी यहाँ पे वेन डायग्राम रिप्रेजेंट करेगी इस रिलेशनशिप, ठीक है। हमें पता है साइंस, साइंस में आता है फिजिक्स, ठीक है, ये हो गया फिजिक्स और ये हो गया हमारा साइंस, ठीक है। और इकोनॉमिक्स को हम अलग ही रखते हैं, तो ऑप्शन डी आंसर, ठीक है। वैसे इकोनॉमिक्स की टेक्निकल डेफिनेशन अगर पढ़ोगे तो वो बोलता है वहां पे इकोनॉमिक्स एक साइंस भी है, लेकिन फिलहाल हम यहाँ इसको साइंस नहीं मानेंगे, इकोनॉमिक्स को हम अलग ही रखेंगे। Okay, option D correct answer हो जाएगा। और वैसे भी ये इसको सेटिस्फाई करते भी नहीं है। ओके, चलिए ये वाला बनाओ, people who live in big cities crowd into jammed trains और बसेस। कहता है जो बड़े सिटीज में लोग रहते हैं वो क्या जमघट एक साथ होता है वो ट्रेन में और बसेस में, ठीक है, बहुत ज़्यादा क्राउड होता है, ठीक है, हमें पता है इतना। They cross the street in competition with high powered motor cars. कहते हैं ये स्ट्रीट्स को क्रॉस करते हैं और कंपीट करते हैं किनको, हाई पावर्ड मोटर कार्स को। कहने का मतलब है मोटर कार से पहले ये स्ट्रीट्स को इस तरीके से क्रॉस करते हैं। बात आई समझ? अगर ये स्ट्रीट है इसको आप ये क्रॉस इस तरीके से करेंगे, ठीक। तो ये तभी पॉसिबल है जब बहुत ज़्यादा जाम होगा वहां पे, जब जाम होगा रोड में, ठीक, तो जब, जब ट्रैफिक जाम होगा। तो कंक्लूजन पढ़ते हैं, लेकिन हमें स्टेटमेंट्स को ही ट्रू मानना पड़ता है हमेशा, चाहे वो लॉजिकली हो या ना हो।
ठीक है, ऑप्शन फर्स्ट पड़ेगी, traffic jam is inevitable in big cities, हाँ जी सेटिस्फाई करेगा। Travelling is very difficult for big city people, हाँ बिल्कुल ये भी सेटिस्फाई करेगा क्योंकि there is jam, traffic jam, ठीक है। तो मेरे ख्याल से ऑप्शन दोनों फॉलो करेंगे, option C is the correct answer, ठीक है। बाकी आप खुद भी देख लेना क्या होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है from a rope of 30 metre long a person cuts as many pieces as possible, each three complete one upon six metres long, what fraction of the whole will be left. ठीक है, कौन सी फ्रैक्शन लेफ्ट रहेगी। ठीक, तो मुझे लगता है 26 complete five upon six out of 30, नहीं ये तो लेफ्ट नहीं रहेगा। ठीक है, तो कहता है कोई रोप है, कोई रोप है 30 मीटर लॉन्ग और उसको, मुझे ये क्वेश्चन ही समझ नहीं आ रहा है यहाँ पे क्या कह रहा है। कहता है कोई पर्सन कट कर रहा है पीसेस, एक एक पीस वो कट करेगी, ठीक है, तो इतना हर एक पीस इतना लॉन्ग है, ठीक है, हर एक पीस इतना लॉन्ग है, ठीक है, तो कौन सी फ्रैक्शन लेफ्ट रहेगी वहां पे, तो लेकिन यहाँ पे तो कोई ऑप्शन सेटिस्फाई नहीं करेगा, हम्म, फिर भी आप ट्राई कर लेना। और अगर मैं होता मैं इस क्वेश्चन को तुक्का मारता ये वाला ऑप्शन, वैसे इसकी आंसर की भी अभी नहीं निकली, तब भी आप देखना आंसर की में ये वाला ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, ये हो गया तुक्का। लेकिन वैसे इसको करना कैसे होगा बेसिक मेथड से, वो हो गया थर्टी अपॉन इसका वैल्यू क्या आ जाएगा, छः तीन अठारह तो एक हो गया उन्नीस, उन्नीस अपॉन सिक्स। इसको फर्दर सॉल्व करेंगे वो हो गया thirty into six upon nineteen, और इसको जब आप सॉल्व करेंगे, ठीक, इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा एक सौ अस्सी अपॉन नाइनटीन, ठीक, तो नौ से कट जाएगा एक सौ इकहत्तर, यानी कि nine upon one eighty left रहेगा, तो वो कितना हो गया वन अपॉन ट्वेंटी, ये तो ऑप्शन ही नहीं है, ठीक है। इसलिए मैं कह रहा हूँ ये क्वेश्चन मुझे बता देना क्या है, वैसे शायद कुछ तो मिसिंग है यहाँ पे। हम्म, चलिए नेक्स्ट जाते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करते, ठीक है। और हाँ, ऐसे क्वेश्चन में अगर आप कभी फंस जाओ एग्जाम में तो उसको स्किप कर किया करो वहीं पे, डोंट वेस्ट योर टाइम, ठीक है, वापस आके उस क्वेश्चन को देख लेंगे, या क्या पता हो सकता है एग्जाम में क्वेश्चन में इनसफिशिएंट डाटा हो या गलत ऑप्शंस हो, कुछ भी हो सकता है। तो जो क्वेश्चन आपके पल्ले नहीं पड़ते उसको छोड़ दो पहले ही राउंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन बनाओ, if A and B invest in a business in the ratio this, okay, तो if 9% of total profit goes to relief fund and A share is rupees इतना, देन टोटल प्रॉफिट इज, हम मान लेते हैं कि टोटल प्रॉफिट सौ रुपये था, सौ रुपये टोटल प्रॉफिट था, और उसका नौ परसेंट, नौ परसेंट चला जाता है किसमें, किसी फंड में चला जाता है, तो बचा कितना प्रॉफिट, तो टोटल में से जो लेफ्ट बचा तो आप बोलोगे सर 91% बचा, कितना 91%। अब इसको ये किस रेशियो में बांटेंगे, ए और बी किस रेशियो में, तो आप बोलोगे सर सेवन रेशियो सिक्स, ठीक है, ये रेशो है एक्स एक्स मान लो, तो टोटल कितना हो गया थर्टीन एक्स, थर्टीन एक्स की वैल्यू इतनी है, ठीक है, यानी कि एक्स की वैल्यू सेवन, ठीक, तो यानी कि अगर इन दोनों को मिलकर मिलता है नाइन्टी वन, तो इसको मिलता होगा फोर्टी नाइन यूनिट्स और इसको मिलते होंगे फोर्टी टू यूनिट्स। फोर्टी नाइन और फोर्टी टू तो नाइन्टी वन यूनिट्स होता है, ठीक है, बात आई समझ? हाँ जी, कहता है ए का शेयर है इतना, यानी कि इस उनचास यूनिट की वैल्यू कितनी है वन फोर टू वन, और टोटल की वैल्यू हमें निकालनी है, यानी कि ये वाली वैल्यू हमें निकालनी है, ठीक, यानी कि जो गिवन है वन फोर टू वन गिवन है किसके इक्वल, फोर्टी नाइन के इक्वल, और हमें निकालनी किसकी, हंड्रेड की वैल्यू। तो सॉल्व करेंगे कैसे हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा, कोई मसला नहीं है। सात से काटो, सात सते उनचास, सात दूनी चौदह, सात या इक्कीस, फिर सात से सात दूनी चौदह, सात नवे तिरसठ, तो कितना हो गया ट्वेंटी नाइन इंटू हंड्रेड, तो कितना हो गया twenty nine hundred is the correct answer, यानी कि ऑप्शन सेकंड। ओके, समझ आई? फिर से मैं समझाता हूँ। सौ यूनिट आप टोटल प्रॉफिट मान लो, नौ परसेंट ये किसी चैरिटी में देते, ठीक है, तो वहां पे रहा कितना नाइन्टी वन यूनिट्स। अब नाइन्टी वन यूनिट्स ये किस रेशो में बांटते, सेवन इज टू सिक्स रेशो में, ठीक है, यानी कि जब हम इनका शेयर निकालेंगे सात रेशो छः में, तो एक को मिलेगी उनचास यूनिट, दूसरे को मिलेगी बयालीस यूनिट। उनचास यूनिट वैल्यू शेयर है ए का क्वेश्चन, और लेकिन क्वेश्चन में कितना है चौदह सौ इक्कीस रुपये, तो यानी कि उनचास यूनिट इसके बराबर है, चौदह सौ इक्कीस रुपये के बराबर है। तो हमें सौ यूनिट की वैल्यू निकालनी है, क्योंकि टोटल प्रॉफिट क्या है इंक्लूडिंग दिस फंड जो इन्होंने चैरिटी किया या कुछ और किया, ठीक है, इसमें इंक्लूड हो जाएंगे नौ परसेंट, तो हंड्रेड की वैल्यू ट्वेंटी नाइन हंड्रेड निकल के आ जाए, आ गई, यानी कि option B. Next question, mixture of sixty litres of milk and water contains fifteen percent of water, how much water should be added to make twenty percent water in new mixture. बहुत ही इजी क्वेश्चन है, मिक्सचर एंड एलिगेशन में मैंने बेसिक लेक्चर में ये मैं पढ़ा है, ठीक। सिक्सटी लीटर मिक्सचर है, सिक्सटी लीटर मिक्सचर है, ठीक, कहता है इसमें पंद्रह परसेंट, इसमें पंद्रह परसेंट वाटर है, ठीक, ठीक है, यानी कि वाटर क्या होगा मिक्सचर का, मिक्सचर सिक्सटी है उसका पंद्रह परसेंट यानी कि नाइन लीटर, नाइन लीटर वाटर, ठीक, यानी कि हम कह सकते हैं कि अगर टोटल मिक्सचर सिक्सटी है तो उसमें जो मिल्क है और जो वाटर है, ठीक है, वो कितना है, मिल्क है फिफ्टी वन के जी और वाटर है नाइन के जी। बात आई समझ, इतना समझ में आ गया ना? हाँ जी, कहता है अब हमें कितना वाटर इसको मिलाना है, ये सिक्सटी के जी टोटल है मिक्स, अब हमें कितना इसको मिलाना है पानी और ज़्यादा ताकि पानी 20 परसेंट बन जाए और जो रिमेनिंग मिल्क है वो 80 परसेंट रहे, ठीक है। यानी कि इसको हमें कुछ तो ऐड करना पड़ेगा, एक्स के जी कुछ तो ऐड करना पड़ेगा सो दैट ये टोटल बन जाएगा 20 परसेंट और ये जो है ये तो कांस्टेंट है, ये है फिर कितना 80 परसेंट। यानी कि हमें बता रहा है कि पहले जब 85 परसेंट ये था 51 के जी, इसको 80 परसेंट के इक्वल बनाना है। बस सिंपल सा है कि 51 के जी अगर एट, 80 परसेंट के इक्वल है तो 100 परसेंट यानी कि टोटल मिक्सचर हम निकालेंगे। तो टोटल मिक्सचर जो निकल के आ जाएगा, ये से ये खत्म, ठीक है, दो चुक आठ, दो पचे दस, तो दो सौ पचपन बटे चार, यानी कि sixty three point seven five litre अब हमारे पास टोटल मिक्सचर हो गया। तो आप मुझे बता पहले मिक्सचर कितना था, साठ, अब कितना होता है तिरसठ पॉइंट पचहत्तर। तिरसठ पॉइंट पचहत्तर कब हुआ, जब हमने वाटर ऐड किया। वाटर कितना ऐड किया, देयरफॉर इतना ही जितना हमारे पास मिक्सचर बढ़ गया, तो कितना बढ़ गया, three point seven five K G, three point seven five K G. तो कौन सा ऑप्शन, डी। इस तरीके से आपको एग्जाम में इतना नहीं लिखना है, बस समझाने के लिए कह रहा हूँ। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है a man travels from his home to office at speed of 4.5 kilometer per hour and reaches his office 10 minute early. Okay, if the speed had been this और वो फिर 30 मिनट लेट हो जाता है, find the distance from his office to home. कहता है इसके स्पीड का जो रेशियो है गाइस डायरेक्ट में करा होगा वो क्या है, 45 डिवाइड बाय 2.5, यानी कि रेशियो निकालेंगे नौ से पाँच, ये इसकी स्पीड का रेशियो है। और अगर डिस्टेंस कांस्टेंट है तो टाइम का रेशियो क्या हो जाएगा, पाँच से नौ। और यानी कि जब इसको पाँच यूनिट टाइम लग जाता था तब ये कितना होता था, दस मिनट अर्ली पहुँच जाता था, यानी कि टेन मिनट ये अर्ली पहुँच जाता था। और जब इसको नौ यूनिट टाइम लग जाता था, ठीक है, तब ये क्या होता था, तीस मिनट लेट होता था, तीस मिनट लेट होता था। तो मैंने आपको बताया जब ये प्लस और माइनस की कंडीशन बन जाए तब इसको ऐड किया करो, ठीक है। सो तीस तो दस कितने हो गए, चालीस मिनट, और यहाँ पे गैप कितना है, चार यूनिट, यानी कि चार यूनिट की वैल्यू कितना आ जाएगी, तो अब हम लिख सकते हैं यहाँ पे चार यूनिट किसके इक्वल, आप बोलोगे सर फोर्टी मिनट के इक्वल, फोर्टी मिनट के इक्वल। अब टाइम आप इजीली निकाल सकते हो, टाइम इसको पाँच यूनिट लगता था जब ये क्या लेट होता था, कितना, जब ये अर्ली पहुँचता था दस मिनट, ठीक है, दस मिनट अर्ली पहुँच जाता था।
तो टाइम अब बताओ कितना है, तो आप बोलोगे पाँच यूनिट, ठीक है। पाँच यूनिट टाइम है, एक यूनिट की चार यूनिट की वैल्यू चालीस मिनट, एक यूनिट की वैल्यू कितने होगी दस मिनट, तो पाँच यूनिट की वैल्यू कितने हो जाएगी, आप बोलोगे सर पचास मिनट ये चलता है। पचास मिनट मतलब फाइव अपॉन सिक्स आवर, ठीक है। और किस स्पीड से, इसकी कॉरस्पॉन्डिंग स्पीड कितनी आ जाएगी, four point five hour, four point five kilometre per hour, ठीक। अब इसको काटो, कोई मसला नहीं है, डेढ़ से काटो ये कट जाएगा तीन बार, डेढ़ से कट जाएगा चार बार, तो पाँच दिया पंद्रह बटे चार, पंद्रह बटे चार कितना हो गया, पंद्रह बटे चार, सो हो गया तीन, चार तिया बारह, चार सत्ते अट्ठाईस और पाँच, three point seven five kilometre, option first, ठीक। मैंने आपको as it is detailed way में यही क्वेश्चन एज it is पढ़ाए हैं, ठीक। हालांकि पेपर के लेवल फर्स्ट टाइम मुझे लगा कि Jkssb ने थोड़ा सा अच्छा लेवल यहाँ पे रखा है। चलिए जी, एक पाई चार्ट होता है तो आपको पता है उसका जो ये कंप्लीट एंगल होता है 360 डिग्री होता है, ठीक। ये आपको पता है। अब हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। कहता है the data below shows the number of different, uh, types of bikes registered approx in lakes of a particular city. What are the angles corresponding to Pulsar and Ap-, Apache bikes when represented in pie chart? जब पाई चार्ट में हम इसको रिप्रेजेंट करेंगे तो आपको बोलना है इनका एंगल कितना आ जाएगा, किसका, एक पल्सर का, ये हो गया पल्सर का निकालना है हमें फर्स्ट नंबर पे, एंड दूसरा एपेची, एपेची, एपेची ये वाला दूसरे नंबर पे, इनका सेंट्रल एंगल कितना आ जाएगा। इसका पहले देखेगा हम टोटल क्या आ जाएगा, दो तो एक तीन तो छः नौ तो सात हो गए, सोलह तो नौ हो गए, पच्चीस तो पाँच तीस, यानी कि थ्री थ्री आ जाएगा। थ्री कंप्लीट आ गया, देखो थ्री तो ऐसे कंप्लीट आ गया, ठीक है, लेकिन कंप्लीट में होता कितना है, कंप्लीट में 360 डिग्री होता है, यानी कि वन यूनिट की वैल्यू, थ्री यूनिट की वैल्यू अगर 360 डिग्री है तो वन यूनिट की वैल्यू कितनी होगी, तो आप बोलोगे सर 120 डिग्री, ठीक है, 120 डिग्री। तो हमें निकालनी किसकी है, पहले पल्सर की 0.6, ठीक है, यानी कि वन बराबर 120 डिग्री, तो 0.6 इंटू 120 डिग्री, ये तो वन की वैल्यू है ना इस तरीके से, तो वो कितने आ जाएगी, बारह छः बहत्तर, यानी कि seven point seventy two degree, seventy two degree option D, ठीक है। दूसरा भी आप चेक कर सकते हो, एपेची कितना है 0.2, यानी कि 0.2 into one hundred twenty degree is equal to zero point two है Pulsar and Apache bike present chart.
Zero point two into one twenty, हाँ तो आ जाएगा चौबीस डिग्री, सही तो है ये वाला ऑप्शन, ठीक है। ये क्वेश्चन इसने किया नहीं है, पता नहीं क्यों। चलिए जी, angle of the triangle is इतना, फाइंड द स्मॉलेस्ट एंगल। तो हमें पता है ए, एक एंगल है वन एक्स, दूसरा एंगल है टू एक्स प्लस तीसरा एंगल है सिक्स एक्स। हमें पता है इसका सम कितना होगा वन हंड्रेड एटी डिग्री, ट्रायंगल के एंगल्स का सम वन हंड्रेड एटी डिग्री होगा, ठीक है। यानी कि नौ एक्स बराबर होगा कितना, एक सौ अस्सी डिग्री, और स्मॉलेस्ट एंगल क्या है वन, वन रेशियो जो है, ठीक है। तो वन एक्स कितना होगा, नौ से काटो, नौ दूनी अठारह, नौ जीरो जीरो, यानी कि बीस डिग्री, ऑप्शन डी। नेक्स्ट बनाइए, if the population is 84,000 in 2023 and assume there is increase of 5% annually, हर साल पाँच परसेंट बढ़ जाता है, what will be population in 2025, यानी कि दो साल ये पाँच पाँच परसेंट से बढ़ेगा। पहले पाँच परसेंट, आपको पता है पाँच परसेंट की फ्रैक्शन होती है एक वन अपॉइंट ट्वेंटी, यानी कि पहले साल <clears throat> अगर पॉपुलेशन थी बीस तो वो इक्कीस हो जाएगी, दूसरे साल भी बीस से इक्कीस हो जाएगी। दो हज़ार त्रेबीस चौबीस में बीस से इक्कीस हो गई, फिर पच्चीस में भी बीस से इक्कीस हो जाएगी, यानी कि चार सौ से चार सौ इकतालीस होगी। चार सौ की वैल्यू हमारे पास गिवन है eight four double triple zero, और इसकी वैल्यू हमें निकालनी है, तो वो निकल के इतनी आ जाएगी, ठीक, कितनी, नाइन टू सिक्स वन जीरो। अब बोलोगे सर कैसे, चलो मैं आपको बताता हूँ, चलो मैं आपको बताता हूँ। इसकी है एटी फोर थाउजेंड, ठीक, तो इसकी आपने निकालनी है ना, तो देखो कैसे, एटी फोर थाउजेंड की वैल्यू है इसके इक्वल चार सौ के इक्वल, और आपको चार सौ इकतालीस की वैल्यू निकालनी है। अब देखो क्या करना होता है, दो जीरो से दो जीरो खत्म हो गए, तो चार दूनी आठ, चार का चार, चार जीरो जीरो, दो सौ दस ज़रबे चार सौ इकतालीस, दो सौ दस ज़रबे फोर फोर्टी वन, ठीक। अब जीरो से तो जीरो आ जाएगा एंड में। अब देखो इक्कीस का इक्कीस, दो कैरी, वन जीरो ऑप्शन में कौन सा है, डी ऑप्शन। आई बात समझ क्या करना होता है। अच्छा ये हो गया एक तरीका, दूसरा तरीका मैं आपको बताऊंगा, दूसरा तरीका इसी का। देखो एटी फोर थाउजेंड तो पॉपुलेशन है, ठीक है, हर साल पाँच परसेंट बढ़ जाती है, यानी कि पहले साल बीस से हुई होगी इक्कीस और दूसरे साल भी बीस से हुई होगी इक्कीस, ठीक है। अब देखो एक दो जीरो, दो जीरो खत्म, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, चार के चार जीरो, तो वो कितना हो गया दो सौ दस ज़रबे इक्कीस ज़रबे इक्कीस हो गई चार सौ इकतालीस। फिर से देखो जीरो यहाँ पे, इक्कीस का इक्कीस दो केरी, इक्कीस चुके चौरासी तो दो हो गए छियासी, दो आठ केरी, ठीक है, इक्कीस चुके चौरासी तो आठ।
ठीक है, कितने हो गए, जितना भी हो गया यहाँ पे उसको आंसर करोगे। आई बात समझ? हम्म, चलिए जी next. The owner sold an item at a loss of 20%. If the cost raised by 100, he would get 5% profit. Find the original cost. कहता है कोई बंदा बेचता है किसी आइटम को 20% लॉस पे, ऑप्शन से भी बना सकते हैं, 100 एज्यूम करके भी बना सकते हैं, ऑप्शन से बनाएंगे बेस्ट रहेगा, ठीक है। किसी आइटम का सीपी है सौ रुपये, वो 20% लॉस पे बेचता है, यानी कि 80 में बेचेगा, तभी तो 20% लॉस आ जाएगा। कहता है अगर वो इस सेलिंग प्राइस को सौ रुपये ज़्यादा बेचेगा, यानी कि वो 180 में बेचेगा, तो उसको 5% प्रॉफिट मिलना चाहिए, ठीक है। लेकिन यहाँ पे अब सीपी ये है, एसपी ये है, यहाँ पे तो 80% प्रॉफिट बन रहा है इसका, ठीक है, यानी कि ये ऑप्शन हो ही नहीं सकता। कोई और ऑप्शन उठाओ और पिक करो और आंसर निकालो। एक हट गया, दूसरा अगर उसका सीपी 200 मान लेंगे, ठीक है, और 20% लॉस भी बेचता है, यानी कि वो बेचता होगा 160 पे, कितना 160 पे बेचता होगा, ठीक है, तो 160 पे बेच कर इसको 20% लॉस हो रहा है, हाँ जी हो रहा है। अब इसको बढ़ाएगा ये सौ रुपये, यानी कि 260 पे बेचेगा, तो प्रॉफिट अब देखो कितना है, 60 अपॉन 200, ये तो 30% प्रॉफिट हुआ, लेकिन प्रॉफिट हमें 5% मिलना चाहिए, तो ये ऑप्शन भी हट गया। आई बात समझ? ये जल्दी जल्दी सोचना होता है। तीसरा ऑप्शन उठाएंगे 300, 20% लॉस यानी कि 60 कम 240, 100 ज़्यादा यानी कि 340, तो 40 ज़्यादा, ठीक है, ये तो हो गए 40 अपन तीन सौ, चालीस अपन तीन, ये तो हो गए 13% प्रॉफिट, तो ये ऑप्शन भी हट गया। अब देखो 400 वाला ऑप्शन जैसे हम उठाएंगे तो 400, 10% हो गया 40, 20% हो गया 80, यानी कि 320 में भी सौ इसको चढ़ाओ 420। अब देखो ये हो गया सीपी, ये हो गया एसपी, तो प्रॉफिट कितना 20, इस पे 400 पे, 100 पे कितना परसेंटेज में निकल के जाएगा, दो जीरो दो जीरो बीस बटे चार पाँच परसेंट। क्या कंडीशन सेट होगी ये वाली? हाँ जी होगी, ऑप्शन डी करेक्ट आंसर। आई बात समझ? इस तरीके से सोचना होता है। Next, if x and y are integer and if we subtract then we get even, which case will be even always. वैसे मैं आपको बताऊंगा इवन ऑलवेज ये वाला आंसर आ जाएगा, ठीक। आप एज्यूम भी कर सकते हो वैल्यूज, मैं आपको बताऊंगा। अगर हम दोनों को इवन मान लेंगे तो 2 एंड 4 आप एज्यूम कर लो। अब देखो इनका डिफरेंस 2 आता है, इवन आता है, ठीक है, इवन आता है, तो कंडीशन सेटिस्फाई हो गई, ठीक। या फिर आप 1 एंड 3 मान लो, आप एक, एक इवन, आप इवन एंड ऑड नहीं मान सकते, इवन एंड ऑड नहीं मान सकते। क्यों नहीं मान सकते? क्योंकि वो इस कंडीशन को वायलेट करेगा। जब आप उसका डिफरेंस निकालोगे, यानी कि थ्री एंड फोर का डिफरेंस निकालोगे तो वो ऑड मिलेगा, ठीक है। So even integer and odd integer आप नहीं मान सकते, या तो दोनों आपको इवन होनी चाहिए या तो दोनों आपको ऑड होनी चाहिए। आई बात समझ? अब देखो चार में से दो, इवन में से इवन गया तो इवन मिलेगा, या ऑड में से ऑड गया, थ्री में से वन गया, ठीक है, तो वहां भी इवन ही मिलेगा, यानी कि कंडीशन इन दो चीजों से सेटिस्फाई हो रही है। अब देखो हमेशा और हमेशा कौन सा इवन होगा। अब देखो x इंटू वाई, ठीक है, यानी कि टू इंटू फोर एट, ये तो इवन है, लेकिन three one jar three, three one jar three, ये तो इवन नहीं है, तो ये ऑप्शन हट गया, ये ऑप्शन हट गया। अब देखो ये वाला ऑप्शन उठाओ, x square plus y square minus one, x अगर वन मान लेंगे, एक्स अगर वन वन मान लेंगे तो वन का square is one plus y, three का square is nine minus one, ठीक है, तो नौ तो एक दस, यानी कि ये तो हमें नाइन ऑड देगा, ऑड, और हमें ऑलवेज इवन मिलना चाहिए, तो ये ऑप्शन भी हट गया, ये ऑप्शन भी हट गया, ठीक है। ऑप्शन से बनाना सीखो, ठीक। और एक उठाओ, और एक कंडीशन को हम देखेंगे, ये वाला सी ऑप्शन अगर उठाइए, ये कहता है x into y minus y, x into y minus y, तो आप अगर इसको सपोज वाई मान लो, इसको एक्स मान लो, ठीक, या फिर कोई मसला नहीं है, x into y one into three three minus y यानी कि three, three minus three zero, zero even number होता है। और ऐसे नहीं आता है समझ, तो फिर ऐसे करो, इसको वाई मान लो, इसको एक्स मान लो, three into one three minus y, y यानी कि one is equal to two, condition satisfy हो गई। क्या ऊपर वाली में कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है? हाँ जी होगी। अब देखो चार दूनी आठ माइनस वाई, चाहे चार करो सब्ट्रैक्ट या दो करो सब्ट्रैक्ट, वहां पे इवन ही मिलेगा, ठीक। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये मैंने जस्ट वैल्यूज एज्यूम की है खुद, ठीक है, ऑप्शन सी ही इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बनाओ, select one pair that says the exact relation, exact relation बताओ। देखो चिल्ड्रन, चिल्ड्रन मतलब ये प्लूरल होता है, चिल्ड्रन का चिल्ड्रंस नहीं होता है, ठीक है। चाइल्ड होता है सिंगुलर और इसका प्लूरल होता है चिल्ड्रन, और चिल्ड्रंस आप बोलोगे प्लूरल होगा तो वो नहीं होता है। अब आप मुझे बताओ बच्चों का इलाज करता है उसको कहते हैं पेडियाट्रिशियन, ठीक है, तो बिल्कुल सही है। अडल्ट्स का जो डॉक्टर होगा इलाज करेगा, क्या उसको कार्डियोलॉजिस्ट कहते हैं? नहीं, कार्डियोलॉजिस्ट हम हार्ट डिजीज का जो इलाज करता है, ट्रीटमेंट करता है हार्ट का, ह्यूमन हार्ट का, उसको कार्डियोलॉजिस्ट, फिर चाहे वो मेल हो, फीमेल हो, बूढ़ा हो या बच्चा हो, ओके, ये जरूरी नहीं है अडल्ट्स को इलाज करता है। और अडल्ट्स को जो इलाज करता है उसको तो सिंपली डॉक्टर ही कहा जाता है, कार्डियोलॉजिस्ट नहीं कहा जाता, ठीक। तो ये ऑप्शन हट गया, ये हट गया, ये हट गया, तो option A correct answer, right. Next, ये वाला बना, find the angle between hour hand and minute hand when the time is quarter past three. Easy question है, क्लॉक कैलेंडर मैंने पढ़ा है, कोई मसला नहीं। Find the wrong number, wrong number बताओ। तो भाई मेरी ये है दो, ये है छः, ये है फिर पंद्रह, ये है इकतीस, ये है fifty six and this is ninety three. अब देखो यहाँ पे डिफरेंस चार, यहाँ पे नौ, यहाँ पे सोलह, यहाँ पे पच्चीस और यहाँ पे हमारे पास होनी चाहिए छत्तीस। क्यों? अब देखो ये है दो का स्क्वायर, ये है तीन का स्क्वायर, ये है चार का स्क्वायर, ये है पाँच का स्क्वायर और ये है छः का स्क्वायर। तो fifty six plus thirty six, fifty six और थर्टी सिक्स होता है नाइन्टी टू, लेकिन यहाँ पे नाइन्टी थ्री है तो नाइन्टी थ्री नहीं होना चाहिए, तो यही रॉन्ग टर्म है, ऑप्शन सेकंड। बना ये वाला सवाल। ओल्ड मैन नरेश सेड, एक ओल्ड मैन है नरेश उसका नाम है, वो कहता है, क्या कहता है, हिज सन, ये कोई आदमी है इसका नाम है हिज, अब पेन भी बैठ गया, हाँ भाई साहब, ये जो ओल्ड मैन है इसका नाम है नरेश, ये कहता है हिज सन, हिज सन, ये हो गया हिज, ये कोई आदमी हो सकता है, मर्द ही हो सकता है, कहता है his son, his son is my son's uncle, जो उसका बेटा है। अब इसकी तो कोई बीवी होगी हिज की, अब उनका जो बेटा है, उनका जो बेटा है ये हो गया हिज सन, ठीक है। वो कहता है मेरे सन का, मेरे सन का अंकल है, जो इसका सन है ये हो गया नरेश, ये हो गया नरेश। इसके सन का यानी कि इसकी कोई वाइफ है, इसकी कोई वाइफ है, तो ये कहता है मेरे सन का अंकल है, ठीक, इसे मैं बताऊंगा his son is my son's uncle, वो है उसका जो सन है वो मेरे सन का अंकल है, वो मेरे सन का, ठीक। तो मतलब ये कुछ यहां पे आ जाएगा इस तरीके। ओके गाइस, तो अब आप मुझे बताओ क्या, how is Naresh related to him, Naresh किस तरीके से इसके रिलेशन में, यानी कि नरेश और इस हिज की रिलेशन निकालने हैं, तो क्या लगता है इसका, ये तो इसका सन लगता है फैमिली ट्री। देखो ये हो गया, ये हो गया वो जिसका ये बताता है, ये होगी उसकी बीवी वाइफ और उनके दो बेटे ये और नरेश, ठीक है, तो ये इसका सन लगता है। फैमिली ट्री जो, जो जिसको समझ आता है वो इस क्वेश्चन को बना लेगा। Next, which one is odd, कौन सा ऑड है यहाँ पे, इंच, मीटर, सेंटीग्राम, किलोग्राम। भाई मेरे ये भी मेजरमेंट है, ये भी मेजरमेंट है, ये भी मेजरमेंट करता है, लेकिन ये, ये हमें वेट दिखाता है केजी, ठीक है, तो यही इसका आंसर है। ऊपर तीन जैसे सेम है, ये एक डिफरेंट है, this is the correct answer. Next ये वाला बनाओ, if two members runs at the same time and in same direction at a speed of 10 kilometer per hour and 12 kilometer per hour, calculate the time they will be apart from each other at 8 kilometer.
ओके, तो कहता है कि एक बंदा 10 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से दौड़ता है और दूसरा बंदा 12 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से दौड़ता है, और इनको क्या लगाने, चक्कर लगाने हैं, ठीक है, किसी ग्राउंड को। तो आप मुझे बताओ, ये किलोमीटर पर आवर इनकी स्पीड है, किलोमीटर पर आवर इनकी स्पीड है, यानी कि एक घंटे जब ये दौड़ेंगे तो इनका डिफरेंस हो जाएगा कितना, 2 किलोमीटर, 2 किलोमीटर डिफरेंस। तो गाय में भाई मेरे इनका डिफरेंस हो जाएगा 2 किलोमीटर पर आवर, 2 किलोमीटर पर आवर इनका डिफरेंस बढ़ जाएगा, है ना। तो 8 किलोमीटर पर आवर, 8 किलोमीटर डिस्टेंस कब बढ़ जाएगा, 4 घंटे बाद, 4 घंटे बाद, एक घंटे में 2 किलोमीटर डिस्टेंस डिफरेंस क्रिएट होगी इन दोनों में। अब देखो, मैं 12 किलोमीटर एक घंटे में दौड़ सकता, आप 10 किलोमीटर दौड़ सकते हो, ठीक है। यानी कि अगर हम एक घंटा दौड़ेंगे तो मैं आपसे आगे 2 किलोमीटर निकल जाऊंगा, 2 घंटे दौड़ेंगे तो मैं 4 निकल जाऊंगा, 3 घंटे हम दौड़ेंगे तो मैं 6 किलोमीटर आगे निकल जाऊंगा, और अगर 4 घंटे दौड़ेंगे तभी मैं ये 8 किलोमीटर आपसे आगे निकल जाऊंगा। तो 4 घंटे के बाद डिफरेंस इनका वक्फा होगा 8 किलोमीटर आंसर, ठीक। तो अब आपने देखे कि सारे के सारे क्वेश्चंस आपने अटेम्प्ट किए और पेपर का लेवल अगेन मैं कहूँगा मॉडरेट और अच्छे लेवल का पेपर है। अब बात करेंगे Cuttoff की, ठीक है गाइस। मैं मान के चलता हूं कि वीएलडब्ल्यू जितना कंपटीशन अगर इस पेपर में होता और अगर वीएलडब्ल्यू एग्जाम में, वीएलडब्ल्यू एग्जाम में अगर सेम पेपर होता, कौन सा सेम पेपर, ये जो आज अभी आप देख सकते हो, तो 75 सेफ स्कोर है ओपन मेरिट के लिए, ठीक। 75 score is more than sufficient to get selection, ठीक है, इन वीएलडब्ल्यू एग्जाम इफ अगर वहां पे ऐसा पेपर होगा जैसा आपने अभी देखा। तो गाइस अगेन मैं कहूंगा मुझसे कंप्लीट पढ़ने के लिए आप पैराडाइज एकेडमी जल्द से जल्दी डाउनलोड करो और वहां पे इनरोल करो, ठीक। और मैं आपको गारंटी दूंगा, फिर से मैं कहता हूं, देखो जब मैंने कोर्स बनाया तो मैंने आपको बोला 35 में से 30 प्लस गारंटी, अभी कह रहा हूं 35 में से 32 प्लस, और मुझे लगता है एग्जाम के दिन में क्या होगा 35 में से 35 क्वेश्चंस आ गए, क्योंकि जिस हिसाब से हम कोई भी पेपर अभी तक उठा रहे हैं सारे क्वेश्चंस इजीली अटेम्प्ट हो रहे हैं विद इन सेकंड्स। तो गाइस ज्यादा तारीफ नहीं करूंगा, मेरी प्लेलिस्ट में जाना, जो जिस लेक्चर से जिस चैप्टर से आपको डर लगता है एक बार मुझसे पढ़ के देखना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट किसी अपडेट में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज और मेहनत करते रहिए।